जिस धरा पर त्रेता युग में दशरथ नंदन प्रभु श्री राम को असुर का वध करने के लिए आना पड़ा, जिस धरा का संबंध रामायण से लेकर महाभारत तक है, जिस धरा का संबंध भारत की आजादी के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से है, जिस धरा का संबंध उत्तर प्रदेश की आर्थिक व्यवस्था में सुधार के लिए है, जिस धरा पर बनने वाले बल्लों से जब खिलाड़ी खेलता है तो अच्छे अच्छे गेंदबाजों के गुमान को तोड़ देता है, आज उसी धरा मेरठ पर हम आए हुए हैं, जहां से बीजेपी ने सियासी शत्रुओं को पटखनी देने के लिए टीवी के राम यानी कि arun govil जी को चुनावी मैदान में बीजेपी ने प्रत्याशी के तौर पर उतारा है। उनसे हम बातचीत करेंगे कि मेरठ को लेकर वो क्या सोचते हैं, उनसे बातचीत करेंगे कि मेरठ के विकास को लेकर उनके पास क्या कुछ प्लान है, उनसे बातचीत करेंगे कि विकास की परिभाषा arun govil की क्या है, और ये भी बात करेंगे कि रामायण में जो राम राज्य का जिक्र होता है उसको लेकर arun govil सांसद बनने के बाद किस तरह से जमीनी स्तर पर उतारेंगे। तो हमारे साथ हैं arun govil जी। स्वागत है arun govil जी आपका, कैसे हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
मेरठ से आप चुनावी मैदान में उतर रहे हैं, क्या-क्या चुनौतियां आपको सामने नजर आ रही हैं?
नहीं, इस वक्त मैं उस तरह से नहीं सोच रहा हूँ।
हम्म।
चुनौतियाँ तो थोड़ी बहुत तो हर काम में होती हैं, लेकिन मैं, मैंने ये तय किया है, हमारे संगठन ने भी ये तय किया, हम अपना काम जो है वो करें पूरा, और उसके बाद चुनौतियाँ फिर अपने आप निकलती रहती हैं।
जी। जी, थोड़ा चलते चलते बात करेंगे।
जी।
अ, विपक्ष लगातार आपको लेकर ये कह रहा है कि आपको 30-35 साल तक मेरठ की याद नहीं आती है और चुनाव में जब आप चुनावी मैदान में उतरते हैं तो आप मेरठ आ जाते हैं, तो क्या चुनाव के बाद भी आप मेरठ में रहेंगे और जनता के लिए उसी तरह से उपलब्ध हो पाएंगे?
पहली बात तो यह है कि ऐसा कभी नहीं होता कि 30-35 साल तक याद नहीं आती है।
जी।
आप अपने प्रोफेशन के लिए आप कहीं भी चले जाते हैं, कहीं जाकर काम करते हैं। और दूसरी बात यह है कि अब जब मुझे यहाँ से चुनाव के लिए कहा गया है, टिकट दिया गया है, तो नेचुरली यहीं वापस आना है और ये मेरा घर रहा है, मैं आई बिलोंग टू मेरठ, तो ये कहना कि मुझे याद नहीं आई, ये मुझे सुनने में ठीक नहीं लगता।
जी। जी।
और दूसरी बात ये, जहाँ तक उपलब्धता की बात है, तो मैं क्यों नहीं उपलब्ध रहूँगा, क्योंकि मैं, मेरी आदत रही है हमेशा से, मैं जो भी काम करता हूँ कभी भी सोच समझ कर करता हूँ कि मुझे क्या करना होगा, क्या इसके परिणाम होंगे, तो इसलिए वो सब कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे साथ बिल्कुल भी।
अ, जी। हम्म। अ, मेरठ में आपको सबसे ज्यादा समस्याएं क्या नजर आती हैं अगर आप सांसद बनते हैं तो, जिन पर आप सबसे पहले काम करना चाहते हैं?
मैं आपको सच बताऊं, मैंने अभी उस विषय में सोचा नहीं है। मैं, मुझे, मुझे लगता है कि एक वक्त में एक काम करना चाहिए।
जी।
क्षेत्र मेरे लिए, पॉलिटिकल क्षेत्र मेरे लिए नया है, तो इसलिए मैं पहले इस बात पर ध्यान दे रहा हूँ कि हमें चुनाव लड़ना है, तो हम पहले चुनाव का, चुनाव में हम जीत जाएं, हम सांसद बन जाएं, उसके बाद प्रॉब्लम्स तो सॉल्व होनी है, बिकॉज नॉर्मली क्या होता है कि जो एक तो डेवलपमेंट होता है, प्रगति होती है, दूसरी बात जो शहर की दूसरी और समस्याएं होती हैं वो जब तक यहाँ उसके चुनाव जीतने के बाद फिर यहाँ के जो लोग हैं उनसे उस तरह से मुलाकात होगी।
जी। जी।
अभी तो सिर्फ जनसंपर्क हो रहा है, है ना, तो उस तरह से मुलाकात होगी, बैठक होगी कि भाई ये यहाँ क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, and then will sort them out.
बिल्कुल। बिल्कुल, देश का सबसे पहला शॉपिंग मॉल मेरठ में खुला बहुत पहले 1902 के आसपास, और इस समय पर उसकी हालत बेहद खराब है, जर्जर स्थिति में है। लाल कुर्ती मार्केट के आसपास वो एरिया है। लगातार उसको ठीक करने की मांग जनता की उठती रही, तो क्या arun govil सांसद बनने के बाद उस तरफ ध्यान देंगे?
देखिए, जो भी यहाँ की मैंने बताया कि जो भी यहाँ की सब प्रॉब्लम्स होंगी उनको सॉर्ट आउट करने की तो कोशिश पूरी की ही जाएगी, वही मैं करूँगा अभी, why not.
जी। Samajwadi party तीन बार अपने प्रत्याशियों को बदल चुकी है, उसको लेकर कुछ चुनौतियां नजर आती हैं या समीकरण में अगर जातीय समीकरण हम समझने की कोशिश करें तो उसको लेकर arun govil किस तरह से देख रहे हैं?
मैं आपको बताऊं, जातीय जो समीकरण है या व्हाट एवर इट इज़ जो भी है, वो मैंने ये काम इस समय सिर्फ संगठन पर छोड़ा हुआ है।
जी।
मैं उसमें अपनी दखलंदाजी नहीं कर रहा हूं, क्योंकि मैं उसको यहाँ का जो गणित है बेसिकली उस गणित को समझने के लिए समय चाहिए होता है, है ना।
हम्म। बिल्कुल।
वो समय अभी मैं यहाँ के लिए नया हूँ थोड़ा, वो काम मैंने संगठन पर छोड़ा हुआ है कि वो क्या समीकरण होंगे, उन्हें क्या करना है।
हम्म।
मैं इस समय सिर्फ जनसंपर्क पर अपना ध्यान दे रहा हूँ बेसिकली।
सबसे ज्यादा जो भी रहा तो मुस्लिम आबादी यहाँ सबसे ज्यादा है, वोटर भी सबसे ज्यादा उसी के हैं। पिछली बार ये सीट समाजवादी पार्टी और बसपा के गठबंधन की वजह से उनके पास चली गई थी। इस बार गठबंधन नहीं है, तो चुनौतियां कम या ज्यादा?
नहीं, चुनौतियाँ कम हो जाती हैं मेरे हिसाब से उसको लेकर। हाँ, क्योंकि जो वोटिंग पैटर्न है वो चेंज हो जाता है, थोड़ा सा परसेंटेज चेंज हो जाता है, तो चुनौतियाँ वो मेरे हिसाब से उस, उस पिछली बार से कम है।
हम्म। लोगों का ये कहना है कि मुस्लिम आबादी में डेवलपमेंट उतना नहीं हुआ जितना हिंदू आबादी में हुआ है, तो arun govil दोनों को एक तरह से देखेंगे या हिंदू मुस्लिम वाले फैक्टर पर?
नहीं, मुझे एक बात लगती है कि जितनी भी योजनाएं शुरू होती हैं वो प्रधानमंत्री के यहाँ से होती हैं या प्रदेश से योगी जी के यहाँ से होती हैं।
हम्म। जी।
वो समस्या, वो क्या वो योजनाएं जाति, धर्म, संप्रदाय के आधार पर बनाई जाती हैं?
हम्म।
नहीं, वो सबके लिए बनाई जाती हैं।
नहीं, जी।
तो सब जब बनती हैं योजनाएं तो हम उनका उपयोग क्यों नहीं करते? हमें उपयोग करना चाहिए ना उनका।
जी।
तो जो अब जो उपयोग नहीं करेगा वो नेचुरली थोड़ा बहुत तो पीछे रह ही जाएगा।
बिल्कुल।
तो जब सब योजनाएं हैं, सारी कुछ है, तो आप आगे आइए, उनका उपयोग कीजिए।
हम्म।
Is as simple as that.
पूरा देश आपको आपके भीतर राम देखता है, क्योंकि राम पहले हिंदुस्तान ने पढ़े हैं तो रामायण में पढ़े हैं, लेकिन देखा है तो आपको देखा है। तो और राम राज्य की परिकल्पना को भी हमने टीवी पर आपकी रामायण में देखा है कि राम राज्य कैसा होना चाहिए। तो क्या वही राम राज्य मेरठ में दिखाई देगा, जहां हिंदू मुस्लिम नहीं होंगे, ऊंचे नीचे नहीं होंगे, पुरुष महिलाएं नहीं होंगे, सब एक बराबर?
मेरे हिसाब से राम राज्य की जो परिभाषा मेरे जो मैं सम, समझ पाता हूँ कि वो ये है कि अनीति नहीं होनी चाहिए, अन्याय नहीं होना चाहिए, असत्य नहीं होना चाहिए और अधर्म नहीं होना चाहिए।
जी। हम्म। जी। जी।
ये बॉटम लाइन है राम राज्य की।
हम्म।
सो दैट्स इट, यही होना चाहिए।
बिल्कुल। आपको लेकर जो एक छवि है, क्योंकि हम अगर राम को सोचते हैं तो सबसे पहले आपका चेहरा नजर आता है। अब आप जब जनता के बीच में जा रहे हैं, आप जनसंपर्क कर रहे हैं, तो जनता का रिस्पॉन्स किस तरह से है? arun govil को लेकर है या राम को लेकर है?
आ, मुझे लगता है दोनों बातें हैं, वो दोनों बातें हैं उसमें, बिकॉज़ जो प्यार जो मिल रहा है वो बहुत ज़्यादा है।
हम्म।
मतलब पहले जितना मिलता था, कभी कभी होता है कि चुनाव में आने के बाद उसमें शायद कुछ फ़र्क पड़ जाए कि अरे ये तो पॉलिटिक्स में आ गए, लेकिन वैसा नहीं है, बल्कि और ज़्यादा बढ़ गया है, एनहेंस हो गया है वो बहुत ज़्यादा।
जी। जी।
तो दोनों बातें हो सकती हैं कि पहचान तो मेरी यही है, है ना, तो वो बेसिकली जो है मुझे लगता है जो रिजल्ट्स होंगे हमारे वो इस बात को बहुत अच्छी तरह डिफाइन कर पाएंगे।
जी। बिल्कुल। जी।
हाँ।
मैं एक और सवाल ये कि बचपन आपका मेरठ में बीता है, अगर मैं सही हूं तो, तो अब जब आप फिर से आप वापस अपने ही लोगों के पास आए तो किस तरह से आप क्या महसूस कर रहे हैं? जनता तो महसूस कर ही रही होगी, आप क्या महसूस कर रहे हैं फिर से अपने लोगों के बीच में आकर और चुनावी रण क्षेत्र में जब आप उतर रहे हैं?
नहीं, अच्छा लगता है बेसिकली जब आप अपनी जगह पर आ जाते हैं, बिकॉज़ अपनी जगह की इतनी यादें होती हैं आपके पास, है ना।
जी।
उन जगहों पर आप जाना चाहते हैं, उन लोगों से, वहाँ के लोगों से मिलना चाहते हैं। और बहुत सारे लोग बीच बीच में मुझे मिलते रहते हैं कि अरे जी आई गवर्नमेंट इंटर कॉलेज में आप मेरे एक साल सीनियर थे, कोई कहता है अरे मैं तो दो साल आपसे पीछे था।
जी।
तो वो सारी बातें अच्छी लगती हैं।
हम्म। कुछ बचपन की स्मृतियां भी याद आती होंगी कि अरे यहाँ तो हम खेलते थे, यहाँ से हम ऐसा करते थे।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल याद आती हैं, बिल्कुल याद आती हैं। उस दिन जनसंपर्क करते हुए मैं जहाँ मैं पैदा हुआ था, हापुड़ बस स्टैंड के पास एक मोहल्ला है रामनगर, वहाँ मैं पैदा हुआ था।
हम्म। जी। जी।
मैं उसके सामने से गुजरा तो बहुत सारी यादें आई थी मेरे साथ।
जी। अक्सर हमने इंस्टाग्राम पर या फेसबुक पर देखा है कि सुनील लहरी जी आपके साथ उसी बॉन्डिंग के साथ रहते हैं और वो कहते हैं कि हम सिर्फ टीवी में राम लक्ष्मण नहीं हैं, हम रियल जिंदगी में भी हैं। तो क्या चुनावी मैदान में जब आप उतरे हैं तो चुनाव प्रचार के लिए वो भी आएंगे?
अभी इसका मैं जवाब नहीं दे सकता उनको, हालांकि उन्होंने मुझे कहा है ज़रूर। और we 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 are brothers basically, सच मानिए वो बॉन्डिंग जो है इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, वो ही always behave like younger brother only. तो देखते हैं वो, let us plan it properly.
और क्या क्या दीपिका जी भी आएंगी?
अभी मैंने सुनील के लिए आपको जवाब नहीं दिया, दीपिका जी के लिए क्या बताऊंगा। नहीं, मैं देखूंगा कि कैसे हम लोग क्या प्लानिंग कर रहे हैं। ठीक है, थैंक यू.
ठीक है, ओके, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमसे बातचीत करने के लिए। तो arun govil जी, जिन्होंने हमसे बातचीत की और सभी बिंदुओं पर बात की, उन्होंने ये भी कहा कि विकास को लेकर वो क्या सोचते हैं और अगर जब वो सांसद बन जाएंगे उसके बाद वो जनता के लिए किस तरह से काम करेंगे और किस तरह से उन्होंने कहा कि उस सबकी प्लानिंग हम जीतने के बाद करेंगे। उन्होंने कहा कि मैं एक बार में सिर्फ एक ही कार्य करता हूं, तो अभी मेरा फोकस चुनाव को लेकर है, उसके बाद जनता के डेवलपमेंट और इस शहर के और इस पूरे लोकसभा के विकास को लेकर उनका फोकस होगा। लगातार खबरों के लिए देख।